दोस्तों, एक नाबालिग लड़की शाम को शौच के लिए बाहर जाती है, तभी एक आदमी जो उस गांव का दबंग रहता है, उस गांव के प्रधान का पति भी होता है, उसको पकड़कर खेत के बाहर उसका रेप करता है। यही नहीं, लड़की साल भर से उसके साथ वो रेप करता है। लड़की जाकर अपने भाई को ये बताती है, भाई जाकर एफआईआर कराता है। उसके बाद उस व्यक्ति की गिरफ्तारी होती है और तकरीबन नौ साल केस चलता है। उसके बाद उस आरोपी को सज़ा होती है। आइए बढ़ते हैं दोस्तों आज की कहानी की तरफ। मैं हूं इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं the Hindi Gazette news and analysis. दोस्तों, ये घटना है उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिला में, जहां एक नाबालिग लड़की जाती है शौच के लिए खेत में। वो शाम थी चार नवंबर 2014 की, और उसी खेत में पकड़कर उस गांव का जो प्रधान होती है उसका पति रहता है, उसको पकड़ कर उसी खेत में उसके साथ रेप करता है। यह पहली घटना नहीं है जो उसके साथ घटी थी। पिछले एक सालों से वो प्रधान का पति उसके साथ ऐसे ही ज़बरदस्ती करता आ रहा है, लेकिन अब सर मन पानी सर से ऊपर चला गया। उसके बाद वो लड़की प्रेग्नेंट भी होती है, तब भी वो दरिंदा उसको नहीं छोड़ता है। लड़की जान बचाकर अपने भाई के पास जाती है और उसका भाई को सारी कहानी बताती है। उसका भाई म्योरपुर थाना में जाकर उस जो दबंग व्यक्ति उसके खिलाफ एफआईआर कराता है। समय बीतता है, अदालत तारीख पे तारीख देती है, तारीख पे तारीख देती है, वो विधायक बन जाता है। उस व्यक्ति का नाम राम दुलार गोंड, जो एमएलए है यूपी सोनभद्र के दुंदी जो विधानसभा सीट है, जो आरक्षित सीट है एससी एसटी के लिए, उस वहाँ से वो विधायक बन जाता है। देख लीजिए समय का पहिया किस तरह घूमता है। जो एक ज़माने में प्रधान का पति होता है, आज वो विधायक बन गया। केस वैसे ही चल रहा है। जब वो एमएलए बन जाता है तो केस जो सेशन कोर्ट से हटकर एमपी एमएलए कोर्ट में चल जाता है। उस पर मुकदमा दर्ज होता है मेयरपुर थाना में पाँच सौ छः, तीन सौ छिहत्तर और बाल यौन संरक्षण अधिनियम पॉक्सो के तहत ये तीन मुकदमे उस पर जो मुख्य हैं उस पर लगते हैं। और उसका भाई तकरीबन नौ साल में तीन सौ तारीखों का सामना करता है, क्योंकि विधायक का रुतबा जब बढ़ा तो तारीख पे जाता ही नहीं था और अदालत को जानबूझकर तारीख आगे बढ़ानी पड़ती थी। उस जो नाबालिग लड़की थी वो अब शादीशुदा हो गई थी। शादी के बाद भी वो विधायक उसको पति को और उसके ससुराल वालों को परेशान करता था, लेकिन सैल्यूट है उसके भाई और उसके हस्बैंड को। बताया जा रहा है कि हस्बैंड जब उस लड़की से पूछा तो लड़की ने अपनी सारी कहानी उसको बता दिया कि मेरे साथ ऐसा हुआ है। हस्बैंड बोला कि ये सच्ची लड़की है जो उस पर बीती वो मुझे बता दी और उससे शादी कर लिया। दोनों हस्बैंड और भाई मिलकर ये केस लड़ते लड़ते, आप लोग को मालूम है कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार और बीजेपी का विधायक है राम दुलार गौड़, और एक एमएलए या विधायक का पावर कितना होता है आप लोग जानते ही होंगे। उस एफआईआर के साथ छेड़छाड़ की गई, सबूत मिटाने की कोशिश की गई, यहाँ तक कि वो विधायक जो उसके स्कूल से फर्जी सर्टिफिकेट बनवा कर दिया कि वो बालिग थी, अंत में उस स्कूल की प्रिंसिपल कोर्ट में आके गवाही देती है कि ये सर्टिफिकेट फर्जी है, मुझसे धमका के ये सर्टिफिकेट बनवाया गया था। और एमपी एमएलए कोर्ट केस करते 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 करे 12 दिसंबर 2023 को उस आरोपी को मुजरिम करार देती है और सज़ा का दिन मुकर्रर करती है 15 दिसंबर। 15 दिसंबर दिन आता है और तमाम लोग जो इस केस को भूल गए थे, तकरीबन 9-10 सालों में लोग क्या से क्या नहीं हो जाते हैं, लेकिन उसका भाई जो अपनी बहन पे बीती हुई अत्याचार को नहीं भूला और वो लगातार पैसे की किल्लत से हर चीज़ से लड़ते हुए उस मुजरिम को सज़ा दिलाया। एमपी एमएलए कोर्ट ने 15 दिसंबर 2023 को उस आरोपी राम दुलार गौड़ जो विधायक था, उसकी विधायकी भी अभी नहीं गई थी। आप लोग को मालूम है कि इसके पहले भी एक विधायक था कुलदीप सिंह सेंगर, जो एक लड़की के साथ दुष्कर्म करता है, उसके पूरे परिवार ख़त्म हो जाता है, उसकी भी विधायकी नहीं गई थी। जब उसको सज़ा होता है तब उसकी विधायकी गई थी। अब माना जा रहा है कि इसकी विधायकी रद्द हो जाएगी। एमपी एमएलए कोर्ट ने उस रामदुलार गौड़ को 25 साल की कड़ी सज़ा दी है और साथ में 10 लाख का जुर्माना भी दिया, जो उस जुर्माने की जो राशि होगी उस महिला के पुनर्निवास के काम आएगी। और वो केस जो 300 तारीख के बीच अटका हुआ था वो आखिर केस पूरा हुआ। आप लोग एक फिल्म देखे होंगे सनी देओल की, शायद दामिनी, जिसपे वो केस पे केस मिलता है तो अदालत में सनी देओल भड़क जाता है और कैसा जज साहब को सुनाता है कि तारीख पे तारीख, सिर्फ तारीख पे तारीख मिलेगी। लेकिन यहाँ 300 तारीख, 300 तारीख मामूली दिन नहीं होता है, 9-10 साल का समय लगा, लेकिन एक भाई ने लड़कर एक पावरफुल आदमी को सज़ा दिलवा दिया। आज पूरी मीडिया इसको कवर कर रही है, लेकिन ये उस टाइम किसी ने इसको नहीं पूछा, सिर्फ उसका भाई था जो अपने बहन पे हुए जुर्म का बदला लिया और उस विधायक को फिल्मी स्टाइल में तकरीबन नौ या दस साल बाद पच्चीस साल की सज़ा दिलाया। अगर ये सब बीच में बताया जा रहा है कि एक बार पुलिस उसको गिरफ्तार करी थी, लेकिन उसका रुतबा बढ़ने की वजह से उसको जमानत मिल गई और जमानत पर ही वो केस लड़ता गया, वो अपने आदमी भेजता गया, तारीख बढ़ पे तारीख बढ़ती गई। लेकिन अब जो एम पी एम एल ए के कोर्ट थे, कोई मुस्लिम थे, वो जज ए डी जे थे। ए डी जे साहब ने को शुक्रिया, उन्होंने फैसला देखा और तमाम सबूतों को देखते हुए Ramdular Gond MLA को 25 साल की सज़ा और 10 लाख जुर्माना दिया। ऐसी तमाम तरह की घटनाएं और कहानियों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। मैं ऐसी कहानियां और ऐसी वारदातों के चैनल के माध्यम से आपके सामने लाता रहता हूं। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वारदात के साथ।